Hello everyone, my name is Vipin Mathur and in this video we are going to learn English through Hollywood movies subtitle. Let's get started without wasting any time. I feel like talking to you. I feel like talking to you. मुझे आपसे बात करने का मन कर रहा है। दोस्तों जब भी हम किसी चीज़ को बोलते हैं ना मन कर रहा है, तो हम इसको इंग्लिश में बोलते हैं फील लाइक। किससे बोलते हैं? Feel like. Feel like के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और फिर उसके साथ आईएनजी लगाएंगे। हम क्या लगाएंगे? आईएनजी। सो जैसे बोलिए मुझे आपसे बात करने का मन कर रहा है, I feel like मन कर रहा है, टॉकिंग बात करने का, टू you अब मुझे आपसे बात करने का मन कर रहा है। अब मैं बोलूँ मुझे डांस करने का मन कर रहा है, so I feel like dancing, I feel like dancing. अब मैं बोलूँ तुम्हें, अ, खाना खाने का मन कर रहा है, तो you feel like eating food. इस प्रकार से आप तरह के सेंटेंस को बना सकते हैं दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। He seemed a very jovial guy. He seemed a very jovial guy. वह बहुत ही खुशमिजाज आदमी लग रहा था। दोस्तों जब हम बोलते हैं ना खुशमिजाज आदमी, तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं जॉबियल। क्या बोलते हैं? जॉबियल। जॉबियल, जॉबियल बोलते हैं खुशमिजाज आदमी को। बहुत ही जो खु-, अ, खुशमिजाज आदमी होते हैं उसको जॉबियल बोलते हैं। तो ही सीम्ड लग रहा था क्या? जॉबियल आदमी। चलिए आगे चलते हैं। अब ये बोल रहा है बच-, कुछ बच्चे हैं वैन में, तो ये वैन में बोल रहे हैं no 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 I have to pee now. नहीं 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 मुझे अभी सुसु करना है, मुझे अभी सुसु करना है। ये, ये जा रहे होंगे तो बोल रहे होंगे रोको रोको, अबे यार मुझे अभी सुसु करना है। सो सुसु करने को इंग्लिश में बोलते हैं पी, और पू को बोलते हैं पोटी करना। आइए चलते हैं आगे। ये बोल रहा है इससे it is no use crying, it is no use crying, को रोने का कोई फायदा नहीं है। दोस्तों कोई फायदा नहीं है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इट इज नो यूज। क्या बोलते हैं? It is no use. It is no use crying, रोने का कोई फायदा नहीं है। अब मैं मूवी देखने का कोई फायदा नहीं है, it is no use watching movie. अगर आपको कोई, कोई फायदा नहीं है तो इस प्रकार से हम सेंटेंस को बना सकते हैं, इट इज नो यूज, कोई भी आप उसके बाद लगा सकते हो सेंटेंस। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करें, because it motivates me a lot. Thank you so much for that. आइए चलते हैं आगे। अब ये बोल रहा है why did you get him kill, तुमने उसे क्यों मरवाया। ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है दोस्तों, वो भी पास्ट इंडेफिनिट का। देखो दोस्तों पॉजिटिव सेंटेंस अब क्या होता है, जो काम खुद नहीं करता वो किसी और से काम करवाता है। तो इसने काम तुमने इसने खुद नहीं मरवाया उस बंदे को, तो ये किसी और से मरवाया है। सो पॉजिटिव वर्ब के लिए हम गेट, have, late इसका तरह के सेंटेंस को बनाते हैं। तो इसमें कौन सा यूज हुआ है? गेट का। देखो गेट का यूज हुआ है। गेट के हम क्या लगाते हैं? रिसीवर, रिसीवर लगाते हैं। रिसीवर इसमें हो गया हिम, उसने काम नहीं, हिम ने काम नहीं किया, उस पर काम हुआ है। तो गेट के बाद आया है वो बंदा जिस पे काम हुआ है। उसके बाद हम आप कौन सी वर्ब लगाएंगे? वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। कौन सी लगाते हैं वर्ब की दोस्तों? कौन सी फॉर्म? वर्ब की third form. So why did you get him killed? तुमने उसे क्यों मरवाया? क्योंकि इसने काम खुद नहीं किया है, किसी और से काम करवाया है। आइए चलते हैं आगे। अब बिकॉज अभी बोल रही है because he was betraying me, क्योंकि वह मुझे धोखा दे रहा था, इसलिए I got him killed, I got him killed, क्यों इसलिए मैंने उसको मरवा दिया क्योंकि वह मुझे धोखा दे रहा था। He was betraying me, betraying का मतलब होता है धोखा देना। क्या होता है मतलब दोस्तों? धोखा देना। आइए चलते हैं आगे। ये बंदा बोल रहा है अपनी वाइफ से, she is perfectly amiable, I wish I could call you amiable. ये बोल रहा है, इसका फिर चलता है किसी और से, उस औरत को पता चल गया तो बोल रही है, आ, ये बंदा बोल रहा है शी इज परफेक्टली एमिएबल, यार वो ना बहुत ही मिलनसार है, पूरी तरह से मिलनसार है, काश मैं तुम्हें भी मिलनसार कह पाता, एमिएबल कह पाता। You contemplate that I am grumpy old woman. Contemplate का मतलब होता है दोस्तों सोचना। जो बंदा गहन चिंतन करते हैं ना उसको कॉन्टेम्पलेट करते हो कहते हैं। और ग्रम्पी का मतलब होता है, क्या होता है ग्रम्पी का मतलब? जो बंदा चिड़चिड़ा होता है ना उसको ग्रम्पी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्रम्पी। आप इसको याद कर सकते हो ग्रम्पी, गरम चाय पी, तो इसलिए मैं चिड़चिड़ी हो गई। तो I am grumpy old woman, मैं एक आ, क्रोधी, एक क्रोधी और क्रोधी बूढ़ी औरत हूँ। It is nothing short of miracle, it is nothing short of miracle, तो यह चमत्कार से कम नहीं है। It is nothing short of miracle, यह चमत्कार से कम नहीं है। आइए चलते हैं आगे। I am better off without him, मैं उसके बिना ही ठीक हूँ। हम बोलते हैं ना, मैं ये लड़की बोल रही है मैं उसके बिना ही ठीक हूँ। So I am better off without him. ये देखते हैं आगे। रिचर्ड एक अनुभवी व्यक्ति हैं। Richard is a man of world. Man of world को बोलते हैं दोस्तों अनुभवी व्यक्ति। जो देखते हैं आगे, ये बंदा बोल रहा है I intend to marry her, I intend to marry her, मेरा उससे शादी करने का इरादा है। देखो दोस्तों जब भी कोई चीज़ का इरादा होता है ना उसको इंग्लिश में बोलते हैं हम इंटेंड टू। किससे बोलते हैं? इंटेंड, इंटेंड टू। जैसे मुझे उससे शादी करने का इरादा है, so I intend to marry her. जैसे मैं बोलूँ मेरा तुम मूवी देखने का इरादा है, so I intend to watch movie. मेरा तुमसे बात करने का इरादा है, I intend to talk to you. इस प्रकार से आप इस तरह के सेंटेंस को बना सकते हैं दोस्तों। आइए चलते हैं आगे।
But she doesn't intend to marry you, लेकिन उसका तुमसे शादी करने का इरादा नहीं है। डज नॉट इंटेंड टू, देखो जब ये नेगेटिव सेंटेंस है तो हम नेगेटिव में कौन सा यूज़ करते हैं, या तो डजंट या फिर डोंट का यूज़ करते हैं। क्या करते हैं दोस्तों, डजंट, डोंट, डजंट या फिर डोंट का यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ पर डजंट क्यों इसलिए हुआ है क्योंकि थर्ड पर्सन सिंगुलर है। आइए चलते हैं आगे। She doesn't even think about me let alone love, वो तो मेरे बारे में सोचती भी नहीं है, प्यार तो करना, प्यार करना तो दूर की बात है। She doesn't even think about me, वो मेरे बारे में सोचती हैं। Let alone love, let alone का मतलब है दूर की बात है। क्या मतलब है? दूर की बात है, कोसों दूर की बात है। लेट अलोन लव, प्यार करना तो दूर की बात है। I am fond of singing songs, I am fond of singing song, मुझे गाना गाने का शौक है। देखो दोस्तों, जब भी आप किसी चीज़ का शौक रखते हैं ना तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं फॉन्ड ऑफ। किससे बोलते हैं? फॉन्ड ऑफ। जैसे I am fond of singing song, मुझे गाना गाने का शौक है। मैं बोलूँ मुझे नाचने का शौक है, I am fond of dancing. मुझे खाना खाने का शौक है, I am fond of sing, I am fond of eating food. दोस्तों दोस्तों याद रखना, फॉन्ड ऑफ जब, फॉन्ड ऑफ जब लगाते हैं जब किसी चीज़ का हम शौक रखते हैं। फॉन्ड ऑफ के बाद हम क्या लगाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी। क्या लगाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी। जैसे बोलूँ तुम्हें मूवी देखने का शौक है, you are fond of watching movies. इस प्रकार से आप सेंटेंस को बना सकते हैं दोस्तों। आइए चलते हैं आगे। सच कहूँ तो तुम इस धरती पर सबसे खूबसूरत लड़की हो। सच कहूँ तो इसको इंग्लिश में बोल देंगे to be honest. To be honest you are the most beautiful girl on this earth. सच कहूँ तो तू भी तुम सबसे, इस धरती पर सबसे खूबसूरत लड़की हो। I would like to sing a song, मैं एक गाना गाना चाहती हूँ। I would like to sing a song, मैं एक गाना गाना चाहती हूँ। ये बोल रही है अपनी दोस्त से, मैं एक गाना गाना चाहती हूँ यार। I would like to sing a song, तो ये बोल रही है व्हाई नॉट यू कैन, तो ये बोल रही है इसकी पर, चलिए आगे, ये बोल रही है इसकी फ्रेंड पे, तो ये बोल, ये बोल रही है you are really a big wimp, you are really a big wimp, तुम सच में एक बहुत बड़ी कायर हो। कायर को इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों बिम्प। क्या बोलते हैं? बिम्प।